तो दोस्तों आज है 19 अगस्त 2023, बात करेंगे इस वीडियो पे पावर सेक्टर की दिग्गज company Tata power company limited के ऊपर, जिसके ऊपर मेरा लगातार खरीदारी करने का राय था। इवन आज की डेट पे मेरा राय एकदम सेम है। तो लास्ट डे यानी शुक्रवार के दिन शेयर क्लोजिंग दिया, मार्केट में भी थोड़ा बहुत कमजोरी था जिस वजह से थोड़ा सा नीचे आके क्लोजिंग दिया दो सौ तीस रुपये पे, लगभग 1.08% गिरावट के साथ। अब देखिए लास्ट टाइम हमने देखा था कंपनी का रिजल्ट आउट हुआ था, उसके बाद कंपनी का रिजल्ट अच्छा होने के कारण शेयर में तेज़ी भी देखने को मिला था। शेयर अप्रॉक्सीमेटली ढाई सौ रुपये के काफ़ी नज़दीक पहुंच गया था। उसके बाद एकदम से प्रॉफिट बुकिंग हुआ क्योंकि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल। उसके बाद देखिए शेयर में ऑलमोस्ट दो हफ्ता आप बोल सकते हो यहाँ पे कंसोलिडेशन देखने को मिला। तो आज की डेट पे दोस्तों कंपनी की सीईओ की तरफ से एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट आया और उसके साथ साथ और एक इंपॉर्टेंट अपडेट्स भी है। तो ये सारे अपडेट्स हम कवर करेंगे सेम वीडियो पे और उसके साथ साथ आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है, शेयर जिस पोजीशन पे है क्या इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या बाद में वेट करके इन्वेस्ट करना चाहिए, सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको प्लीज़ वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखना। तो सबसे पहले आप देख लीजिए ये न्यूज़ का अपडेट। ये न्यूज़ का अपडेट है आज यानी 19 तारीख को 2023। तो न्यूज़ का हेडलाइन देखिए, tata power एम्बिशियस विजन। कौन सा विजन चलिए देख लेते हैं। Adding 2.5 gigawatt GW of renewable energy capacity annually. ये दोस्तों मेगावाट नहीं, एमडब्ल्यू नहीं, गीगावाट, ठीक है। तो कंपनी यहाँ पे एक विजन रखा और अभी चल रहा है आपका जो कि फाइनेंशियल ईयर 24। तो ये जो विजन रखा मतलब गोल सेट किया कंपनी ने, ये फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए, ठीक है। तो चलिए थोड़ा नीचे चल के आर्टिकल्स हम पढ़ लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो थोड़ा ध्यान से देखना, पेशेंसफुली सुनना यहाँ पे। Tata Power has set an ambitious target to add 2.5 gigawatt यानी GW of renewable power capacity annually, मतलब इस साल। The company CEO and managing director mister Praveer Sinha, तो प्रवीर सिन्हा जी जो कि कंपनी की managing director in MD and CEO पद में है, उन्होंने खुद ये स्टेटमेंट दिया। Expressed confidence in the nation potential for substantial growth in renewable energy during its latest investor call submit to the Bombay Stock Exchange, ठीक है। उसके बाद देखिए आर्टिकल में क्या लिखा, द कॉन्ग्लोमेरेट मतलब ये company is strategically combine three renewable sources जैसे कि सोलर हो गया, वाइंड हो गया और पंप्ड हाइड्रो। तो ये जो तीन अलग-अलग सेगमेंट की रिन्यूएबल के ऊपर कंपनी काम करता है। सिन्हा मतलब कंपनी की CEO Sinha explain that the company approach to solar pump is cautious due to delayed order under Kusum programme and historically low margin. तो ये पर्टिकुलर सेगमेंट पे थोड़ा बहुत आप बोल सकते हो कि दिक्कत है, बट उसके साथ साथ एट द सेम टाइम ये भी मेंशन किया they are waiting revise Kusum guidelines before full scale implementation.
In contrast the roof top मतलब रूफ टॉप जो बिजनेस है उसका सोलर पावर का has thrive with improved marginal and a substantial order blocking. तो इस बार भी हमने देखा कि कंपनी की खास करके रिन्यूएबल सेक्टर में काफ़ी बढ़िया ग्रोथ देखने को मिला और ज़्यादातर जो हमने देखा कंपनी का जो रेवेन्यू सेगमेंट पे हमने जो सोलर रूफटॉप उस सेगमेंट से कंपनी रेवेन्यू जनरेट किया। उसके साथ साथ ये भी मेंशन किया कंपनी की सीईओ की तरफ से, देखिए Tata Power is also focusing on enhancing margin in EPC, मतलब इंजीनियरिंग, प्रोक्योरमेंट और construction project, while they anticipated benefit from lower cell and module prices in the coming quarter. The real improvement are expressed in subsequent quarter, मतलब जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे यहाँ पे मेंशन किया। और एक्चुअली अगर बात करें तो कंपनी की सीईओ ने यहाँ पे स्टेटमेंट में दिया तो कहीं ना कहीं वो उसका झलक हमें इस क्वार्टर में यानी क्वार्टर वन के रिजल्ट में भी देखने को मिला। कंपनी का जो मार्जिन है बीच में क्वार्टर फोर में आप चले जाइए, quarter three, even last year quarter two में भी हमने देखा था काफ़ी डाउन था, बट इस बार देखिए कंपनी के मार्जिन में काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को मिला। तो जैसे कि आप देख सकते हो sixteen point six one percent के आसपास जो कि ईयर ऑन ईयर बेस पे tata power का जो मार्जिन है वो इंप्रूव किया। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है कि देखिए बड़े प्लेयर्स, मैं बार बार बोलता हूँ कि बड़े प्लेयर्स का जो विजन है उसको ऑब्जर्व करने की कोशिश कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए ताकि आपको लॉन्ग टर्म में ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिल सके। क्योंकि रिटेल इन्वेस्टर्स बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ही जल्द इंपेशंस हो जाता है। देखिए कंपनी की जो मेन प्रमोटर है टाटा ग्रुप, मतलब टाटा सन्स, उनके पास ही मेजोरिटी ऑफ स्टेक है, पर उसको छोड़ के देखिए अगर आप ध्यान से देखिए कि एफ आई एस जो है इस रिसेंट क्वार्टर में मतलब क्वार्टर फोर और क्वार्टर वन के बीच में अपना कुछ परसेंटेज स्टेक इंक्रीज़ किया। ये देखिए क्वार्टर फोर में कितना था, 9.45% का स्टेक। क्वार्टर वन की अगर हम बात करें लेटेस्ट शेयर होल्डिंग पैटर्न के अकॉर्डिंग स्टेक इंक्रीज होके 9.75% हो चुका है। उसके साथ साथ डीआईएस ने भी दोस्तों देखिए स्टेक इंक्रीज़ किया। तो ये काफ़ी देखने वाली बात है कि जो बड़े प्लेयर्स जो है अपना स्टेक इंक्रीज़ कर रहा है लगातार। डीआईएस की बात करें 14.16% का स्टेक था, जो कि इस बार क्वार्टर वन में एकदम लेटेस्ट अपडेट के अकॉर्डिंग बढ़ के 14.59% स्टेक हो चुका है। और ये जो स्टेक इंक्रीज़ किया, बेचा कौन? बेचा है रिटेल इन्वेस्टर्स। तो अब होपफुली आपको समझ आ गया कि रिटेल इन्वेस्टर्स फंसता कहाँ पे है, फंसता यहीं पे है। 29.12, अ, टू वन परसेंट का स्टेक था, आज की डेट पे देखिए रिटेल इन्वेस्टर्स ने स्टेक सेल कर दिया, 28.48% स्टेक रह चुका है। और वो जो स्टेक है खरीदा कौन? बड़े इन्वेस्टर्स, एफ I S ने, डी I S ने। तो ये दोनों ही अपडेट दोस्तों कहीं ना कहीं जो tata power के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट किया उनके लिए बहुत ही अच्छी अपडेट है। लास्ट डे की बात करें, देखिए कंपनी के अंदर वॉल्यूम भी इंक्रीज हुआ धीरे धीरे करके, उसके साथ साथ हमें डिलीवरी भी काफ़ी अच्छा देखने को मिला। देखिए वॉल्यूम की बात करें, टोटल जो क्वांटिटी ट्रेड हुआ ऑलमोस्ट सिक्सटी एट लाख के ऊपर शेयर, जिसके अंदर हमें डिलीवरी देखने को मिला ऑलमोस्ट बत्तीस लाख से थोड़ा कम, इकतीस लाख छियासी हज़ार क्वांटिटी का शेयर। और परसेंटेज ऑफ डिलीवरी की अगर हम बात करें तो लगभग forty six point seven six percent के आसपास हमें डिलीवरी देखने को मिला, यानी काफ़ी बढ़िया डिलीवरी लास्ट डे भी उठाया। अब देखिए इतने अच्छे न्यूज़ के पीछे मैं आपको एक छोटा सा नेगेटिव न्यूज़ भी दिखाता हूँ। नेगेटिव न्यूज़ मतलब एक सेंस से बात करें तो थोड़ा सा नेगेटिव न्यूज़, कोई बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं है। तो फिलहाल देखिए कंपनी एक तो आपको तो मालूम ही होगा डेट फ्री कंपनी नहीं है, ठीक है। अब देखिए कंपनी का डेट जो है थोड़ा रिड्यूस हुआ, ये एक छोटा सा पार्ट है, बट हाँ स्टिल काफ़ी हाई डेट है। तो कंपनी की अगर हम बात करें मार्केट का, आप देख लीजिए पहले 73,000 करोड़ के ऊपर है, साढ़े तिहत्तर हज़ार करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैप है। कंपनी के पास जो कैश है वो काफ़ी कम है, दो सौ पचानबे करोड़ के आसपास। पर डेट की बात करें इस बार लेटेस्ट अपडेट क्या करें थोड़ा रिड्यूस हुआ, ये अच्छी बात है, बट स्टिल जो डेट है कंपनी का मतलब कर्जा वो काफ़ी हाई है, मतलब नॉर्मल अगर हम बात करें काफ़ी हाई है। को इसके पहले हमने देखा था, आपको याद होगा शायद कि आज से लगभग दो क्वार्टर पहले भी मैं आपको आपके साथ शेयर किया था डेट का जो कंपनी का फिगर है, टोटल ऑलमोस्ट सत्ताईस से अट्ठाईस हज़ार करोड़ था। इस बार अगर हम बात करें जो लेटेस्ट अपडेट आया डेट का, उस अपडेट के अकॉर्डिंग काफ़ी हद तक रिड्यूस हुआ, कम हुआ, इक्कीस हज़ार आठ सौ पैंसठ करोड़ हो चुका है। तो ये कहीं ना कहीं देखा जाए एक तरफ अच्छी बात है, एक तरफ ख़राब बात भी है, क्योंकि डेट डेट का जो स्ट्रक्चर है कंपनी का वो काफ़ी हाई है, बट स्टिल रिड्यूस हो रहा है। तो ये अच्छा काम किया कंपनी के मैनेजमेंट की तरफ से। बाकी देखिए कंपनी के जो एकदम मिनिमम अगर, अगर हम बात करें जो प्लेज शेयर है, मतलब गिरवी रखा गया शेयर, वो एकदम मिनिमम है, बट बाकी जो कंपनी के प्रोमोटर्स है यानी टाटा सन्स ने कोई भी स्टेक सेल नहीं किया, बाकी प्लेज शेयर में भी कोई इंक्रीज या इंक्रीमेंट देखने को नहीं मिला। ये अच्छी अपडेट है। अब चलिए दोस्तों मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को लेकर चलता हूँ, वहाँ पे जाके इस टॉपिक को और डिटेल में और अच्छे से समझेंगे। ओपन कर लिया tata power की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। तो शुरुआत करेंगे एनालिसिस, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। तो जैसे कि आप देख सकते हो आर एस इंडेक्स वाइज अभी शेयर बीच में जहाँ पे ओवरबॉट जोन पे पहुंच गया था, अभी फिलहाल न्यूट्रल जोन पे पहुंच चुका है फिफ्टी पॉइंट समथिंग। अब बात यह है कि लास्ट दिन मतलब लास्ट कुछ दिनों पे मार्केट में भी कमजोरी था, शेयर भी बड़े कंपनी है, तो जिस वजह से यहाँ पे भी मार्केट का इंपैक्ट देखने को मिला। जैसे कि आप देख सकते हो शेयर एकदम से ऑलमोस्ट दो सौ पैंतालीस छियालीस तक पहुंच गया था रिजल्ट आउट होने के तुरंत बाद। उसके बाद ही देखिए हमने शेयर में थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग हुआ, देखते ही देखते शेयर कहीं ना कहीं दो सौ तीस का जो इंपॉर्टेंट लेवल है उसके आसपास ही क्लोजिंग दिया। अब ये दो सौ तीस का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके पहले भी मैं कई बार बोल चुका हूँ, क्योंकि इस लेवल के आसपास कहीं ना कहीं काफ़ी महीनों तक tata power का जो शेयर है रेजिस्टेंस फेस किया। जैसे कि आप देख सकते हो रिसेंट टाइम में बात करें जुलाई के महीने पे यहाँ पे टच किया था रेजिस्टेंस, उसके पहले एक साल का चार्ट पैटर्न अगर हम देखा जाए तो आप देख सकते हो ये जो रेड डॉट डॉट लाइन देखिए, ये जो dot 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 line आप देख सकते हो, यह है दो सौ तीस का नंबर जो कि लास्ट डे उसी बॉर्डर लाइन पे क्लोजिंग दिया। और इस लाइन को अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करोगे, देखिए यहाँ पे रिसेंट टाइम में जुलाई के महीने पे रेजिस्टेंस मिला, यहाँ पे देखिए एक बार रेजिस्टेंस है, यहाँ पे एक बार रेजिस्टेंस है, यहाँ पे देखिए काफ़ी बार रेजिस्टेंस मिला था, कुछ समय के लिए सपोर्ट भी मिला था। तो जिस वजह से मैं आपको बोलूँगा देखिए सोमवार के दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, सोमवार के दिन थोड़ा ऑब्जर्व कीजिए शेयर के मूवमेंट को। अगर दो सौ तीस रुपये के ऊपर शेयर स्टेबल होता है, मेरा वर्ड को पूरा सुनना, अगर दो सौ तीस रुपये के ऊपर शेयर स्टेबल हो जाता है तो उस केस में यहाँ पे आप थोड़ा थोड़ा करके क्वांटिटी ऐड कर सकते हो, आपके पास अगर नहीं है तो, और अगर है तो भी यहाँ पे आप चाहे तो एवरेज कर सकते हो, ठीक है। बहुत ही अच्छी लेवल मिल रहा है क्योंकि एक लेवल जब ये समझ लीजिए, ये देखिए कोई एक रेजिस्टेंस हो, हो गया, ये ये लेवल जैसे ही कोई शेयर एकदम से रेजिस्टेंस फेस करने के बाद ब्रेक करके निकल जाता है तो वो जो पुराना रेजिस्टेंस लेवल वहीं पे बन जाएगा क्या, एक सपोर्ट पॉइंट। और बाकी बात करें देखिए बोलिंजर बैंड, वहाँ से भी पॉजिटिव अपडेट निकल कर है, क्योंकि बोलिंजर बैंड का जो लोअर बैंड्स है ये देखिए धीरे धीरे ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है, ठीक है, और अपर बैंड भी धीरे धीरे ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें, हो सकता है शेयर में गिरावट हुआ, बट जो इंडिकेशन आ रहा है इंडिकेटर्स के थ्रू वो कहीं ना कहीं काफ़ी बुलिश है, काफ़ी पॉजिटिव है। तो जिस वजह से मैं आपको बोलूँगा आपका पॉइंट ऑफ व्यू अगर लॉन्ग टर्म का है, थोड़ा पेशेंस है आपके अंदर, तो डेफिनेटली इसके साथ आप जा सकते हो, बढ़िया कंपनी है, ठीक है। बाकी दोस्तों इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।